कि यह संखनाध है सर्वे का और इस वागत करता हूं कि यह साई की सर्वे के मात्रम से सच्छाई बाहर आएगगे इमेज किये हुए करेंगे इसलिए कोट ने उनके जितने क्या कहते हैं अप्रियेंशन से उसको रिजेट किया है और एस साई सर्वे का रस्ता साफ किया है ज्यान वाबी में सर्वे जारी अब मधुरा की तयार जल से जल होना जाहिए ने तो हमेशा कुछ नो कुछ बात इंचलती रहती है इसका फाइनल एक डिजिशन आ जाएगा तो पूरा देश के लिए अच्छे जनम मुमी पर भी आप चाहेंगी कि इस तरह का सर्वे कोना चाहिए वहां पर सच सामने आए बहुत आए बहुत कि अच्छे अच्छे राम उतार काशी में खुलेगा श्रीवद्वार कि अच्छे सामने आएगा हमने पहले ही कहा कि सत्य परिसान हो सकता है पराजित नहीं आज मानिय कूट कर निर्ड़ा है और मेरा तो पूरा विश्वास है कि वहां भगवान विश्यस्वर महादेव का मंदिर भवे पुना बनेगा अब उन्होंनों दुबारा आए फिर एक और उसमें वो क्या चाहते हैं मैं तो यहीं चाहता हूं कि मुल्क के अंदर जो यहालात पेदा किये जा रहे हैं यह मुनासिब नहीं है जोनपूर बदायू आगरा बनेंगे सनातन कि धरा अंके मुसलमानों को आगे आकर इस चीज़ को काना चाहिए कि हमारी पूर्वजों ने जो भूल किये उसको हम सुधार कर सकते हैं लेकिन वो सुध रोप से महजिद के नाते मस्जिद कहके और जो मंदर का जो आकार था उसको धस्त किया मंदर मस्जिद और जिद नमश्का न्यूज स्टेट यूप उत्राखंड देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ रितू विवाद की कितनी मिनारे हैं और दावे के हिसाब से कितने मंदर क्या ग्यानवापी के बाद मधुरा की बारी है और उसके बाद बदायू जौनपूर आगरा की तयारी है देश में मंदर मस्जुत के जद वर्षों से चली आ रही है अयुद्धा में भवेश्विरा मंदर का निर्मान हो रहा है तो काशी में शिव के द्वार खुलने वाले है दावा है कि ग्यानवापी के सर्वे से सब्ते बाहर आ जाएगा और यहां भी आदी विश्वेश्व पर पधारेंगे ग्यानवापी में सर्वे के आदेश के बाद मत्रा में कृष्ण भगतों की भी आजजग उठी है हिंदू पक्ष का कहना है कि वो ग्यानवापी केस को आधार बनाकर कोट में श्वाही इदगा मस्जुत के सर्वे की मांग करेगा कहानी यही खत्म नहीं हो उत्रप्रदेश के जौनपुर की अटाला मस्जिद हो या फिर बदायू की जामा मस्जिद यहां भी हिंदू पक्ष सर्वे कराने की मांग कर रहा है ऐसे में सवाल है कि मंदिर मस्जिद विवाद पर फुल स्टॉप कब लगेगा एक रिपोर्ट के मुताबिक देश में बड़े धर्मसलों की बात करेंगे जहां विवाद है सबसे पहले रिपोर्ट आपको दिखाएंगे ज्यान वापी की जहां पर सर्वे का आदेश आया है कि अच्छा के दोनी मंगल दोनी के आती है मंगल वादिक आता है और धर्म के दिश्टी से संग की दोनी से आदा मंगल कुछ नहीं होता महादेव की जैजैकार है पिलाबाद हाई कोड के फैसले के बाद काशी शूमे हो चुकी है भोले के भक्तों का दावा है कि अब दूज का दूज और पानी का पानी हो जाएगा ओ बहुत संदर और जथार्त आदिसाया है क्योंकि जहां ग्यान बापी के मस्जित कहा जाता है ज्यान बाबी काहीं तिरसुल रहता है हमारे योगी जी अभी कोई थे उनको ज्यान बाबी मस्जिद करना महा पाप है ज्यान बाबी मस्जिद नहीं हो मंदिर है निश्चित रूप से आने बाले समय में जांच होगा दूद का दूद पानी का पानी होगा और निश्चित रूप से कई ऐसे साक्ष हैं कई ऐसी प्रनाम प्रमान है वहाँ पे जो कि ये बता रहे हैं कि ये मंदिर ही था और विदेशिया करान ताने आकर हमारे मंदिरों पर हमला किया और मंदिर के उपर मस्जिद बनाया इसलिए ये जाच कभी सह है जाच होगा और साथ ही ये संकनाथ आप देखिए कि आप पर हिंदू अनुवाई पेहत खुस हैं उन्हें साफ साफ ये निजरा रहा है कि आप ग्यान वापी का जो सच है वो आप बाहर आएगा हिलाबाद हाई कोड्ट ने सर्वे जारी रखने का आदेश दिया वारानसी जिला कूड के फैसले को बरकरार रखा मुसलिम पक्ष की याज का खारिश कर दी और बिना खुदाई और नुक्सान पहुँचाए एसाई सर्वे जारी रखने को कहा हिलाबाद हाईकोप ने कहा न्याहित में A.S.I. का सर्वे जरूरी है कुछ शर्तों के साथ इसे लागू करने की जरूरत है 21 जुलाई को वारानसी जिलाजज ने ग्यानवापी के A.S.I. सर्वे का आदेश दिया था A.S.I. सर्वे के आदेश के बाद 24 जुलाई को सर्वे शुरू हुआ करिव 4 गंटे सर्वे चलने के बाद सुप्रिम कोट ने मुसलिम पक्ष की याजका पर सुनवाई करते हुए सर्वे पर 26 जुलाई शाम 5 बजे तक अंतरिम रोग लगा दी फिर मुसलिम पक्ष ने इलाबाद हाई कोट में A.S.I. सर्वे के फैसले को चुनोती दी दो दिन सुनवाई के बाद 27 जुलाई को इलाबाद हाई कोट ने E.S.I. सर्वे पर फैसला सुरचित रखा है और 3 अगस्त को इलाबाद हाई कोट ने सर्वे की इजाज़त दे दी हाई कोट के फैसले के बाद मुस्लिम पक्ष सुप्रिम कोट का रूख कर चुका है उस पर अमल किया जाएगा लेकर मुस्लिम साइड यही चाहता था कि यह जो हमारी तकरीब भी जाज़त नहीं दी है खुदाई करने चमना किया है और हम लोगों का एक जाहिर बाद केस अलड़ी चला है प्लेसेज और वाशिप एक को ले करके और यह कानून इसलिए बना था कि जितनी भी प्लेसेज हैं वाशिप की उनका जो स्टेटस 15 अगस्ट 1947 को था वो मेंटेन रहे हम लोग सब यही चाहते हैं कि इस कानून का पू कि जो वजू खाना है जिसमें शीवलिंग प्रकट हुए हैं उसको किसी प्रकार से नुक्सान या छेड़ चार नहीं की जाएगी उसमें कोई हस्तेशेप नहीं होगा और यह पूरी तरह से पूरे परिशर का जो बैरिकेटिड एरिया है रखवा नंबर 193 जिसमें कथित ज ज्यानवापी मस्जिद अवस्थित है उसके सर्वे करानी की बात आ गई है हिंदू पक्ष लगातार दावा कर रहा है कि सर्वे से सत्य बाहर आएगा कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने भी कहा था कि ज्यानवापी की दिवारें चिल्ला चिल्ला कर सच कह रही हैं तरसूल मस्जिद के अंदर क्या कर रहा है हमने तो नहीं रखे न वहां तो सुरक्सा है एक सेंट्रल फोरसेज है उनके मुत्वल्णी है ताला चावी उनके पास रहती है तिर्शूल कैसे वहाँ बने वे जो तिरलिंग है देव परतिमाये है पूरी दिवाले चिला चिला के क्या कह रही है काशी में मंदिर मस्जीद का विवाद सर्वे से सुलजेगा या उलजेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिलाल हिंदू पक्ष को विश्वास है कि शिवी सत्य है और सत्य की जीत होकर रहेगी वारानसी से शुशान्त मुकरजी के साथ टीम न्यूज इस्टी वही कितने धर्म सलो पर सवाल अभी बाकी है पवाल आयोध्या का विवाद सुलज गया लेकिन क्या देश के और धर्म सलो का विवाद सुलजेगा या फिर उलजता चले जाएगा चलिए अब आपको देश के कुछ बड़े मंदर मस्जिद विवाद बताते हैं कहां कहां उसकी जानकारी देते हैं और इसके साथ आपको बता दे ग्यानवापी वारणसी शाही इदगा मस्जिद मथुरा और ताजमहल आगरा अटाला मस्जिद जॉनपोर जामा मस्जिद पदाईयू और इसे के साथ कुवत अल इसलाम मस्जिद दिली आगे बताएं कमला मॉला मस्जिद धार अदीना मस्जिद मालदा बीजा मंडल मस्जिद विदीशा आगे बढ़ेंगे ये भी बताएंगे कि जामा मस्जिद एहमदबाद यहाँ पर भी विवाद है जामी मस्जिद पाचन यहाँ पर भी मंदिर मस्जिद को लेकर विवाद है सर्वे से ही समधान निकलेगा अब इसकी डिमांड मतुरा के कृष्ण भक्त भी कर रहे हैं श्वाही इद्गा मज़ुद का भी ASI सर्वे जल्द हो इसकी मांग उठ रही है यहां की सांसद हेमवाली ने भी वैज्यानिक सर्वेक्ष्ण की बात कही है ज्यानवापी के सर्वे के आदेश के बाद मतुरा के कृष्ण भक्तों की भी आज़ रगुठी है तांसद हेमा मालीनी ने कृष्ण जन भूमी के भी वैज्यानिक सर्वेक्ष्ण की डिमांड कर दी है मतुरा की श्वाही इदगा और मीना मस्जुद के सर्वे की मांग भी की जा रही है ये कृष्ण जन भूमी से सटे हुए बने है इस पर हिंदू संगठन और कृष्ण जन भूमी मुक्ति नियास लगातार ही कोटवे सर्वे की मांग कर रहे है उनका दावा है कि ये कृष्ण जन भूमी पर बनाए गए है मतुरा में पूरा विवाद करीबा 13.37 एकर जमीन का है हिंदू पक्ष्ण ये मांग कर रहा है कि मस्जद को हटा कर ये मंदर बनाई जानी चाहिए हमिद्धन पीट पीठाव कर रहा है कर दितनलम कर रहा है कि मतूमाँ कर रहा है